आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत के मौसम के बारे में, ठीक ना, जो कि सारा का सारा मौसम विभाग के द्वारा बताया जा रहा है, ठीक। तो देखिए, भारत में ना मुख्य रूप से चार मौसम होते हैं, जो अक्सर लोग कंफ्यूजन में रहते हैं कि कितने मौसम होते हैं। तो साफ साफ बता दूं कि भारतीय मौसम विभाग ने भारत के पूरे के पूरे मौसम को चार भागों में बांटा है। कौन कौन? देखिए, दिसंबर से फरवरी का जो समय होता है इसे हम ठंडा या सर्दी का मौसम बोलते हैं, ठीक, ठंडा या सर्दी का मौसम दिसंबर से फरवरी के बीच, ठीक। और दिसंबर से फरवरी के बीच जितने भी फसल लगाए जाते हैं, ठीक, दिसंबर से लेकर फरवरी मार्च तक, इन सभी को हम Ravi fasal बोलते हैं, ठीक। जैसे कि चना हो गया, मटर हो गया, ठीक। अब देखिए, दूसरा नंबर पे आता है हमारा मार्च से मई तक का समय। मार्च से जो मई तक का समय होता है इसे हम गर्मी का मौसम बोलते हैं, ठीक। और गर्मी के मौसम में जितने भी फसल उगाए जाते हैं उसे हम jayad fasal बोलते हैं, ठीक। देखिए, मार्च से मई तक का जो समय होता है इसे हम गर्मी का मौसम बोलते हैं। और गर्मी के मौसम में जितने भी जो फसल उगाए जाते हैं, जितने भी अनाज उगाए जाते हैं, उन सभी को हम जायद बोलते हैं। जैसे तरबूज हो गया, ठीक, पहले नंबर पे आता है हमारा तरबूज। और जितने भी फल आते हैं जिस तरबूज के साथ साथ जो खीरा, ककड़ी, उन सभी को हम क्या बोलते हैं, jayad fasal. और दिसंबर से जो फरवरी के बीच उगता है उसे हम क्या बोलते हैं, Ravi fasal. अब देखिए, हमारा तीसरा है जून से सितंबर तक का समय। जून से जो सितंबर तक का समय होता है इसे हम वर्षा ऋतु बोलते हैं। और वर्षा ऋतु में जितने भी फसल उगते हैं उसे हम kharif fasal बोलते हैं। जैसे धान, प्रमुख रूप से आता है धान, ठीक। अब देखिए, हमारा है अंतिम अक्टूबर से नवंबर। अक्टूबर से नवंबर जो आता है उसे हम शरद ऋतु बोलते हैं। अक्टूबर से नवंबर का जो बीच होता है इसे हम शरद ऋतु बोलते हैं। और अक्टूबर से शरद ऋतु जो स्टार्टिंग हो जाती है सो लास्ट नवंबर तक चलती है। इन सभी में मैं कुछ यहाँ पे और आपको पॉइंट बताना चाहूँगा कि भारत में तो फसलों को तीन रूप से बांटा गया और मौसम को चार। मौसम को कितने? चार। मैं रिवीजन कर दूं, सर्दी, गर्मी, वर्षा, शरद। समयकाल फिर से बता दूं, सर्दी का दिसंबर से फरवरी, गर्मी का मार्च से मई तक, और वर्षा का जून से सितंबर तक, तथा शरद का अक्टूबर से नवंबर तक। यहाँ पे मैं आपको कुछ चीज़ें बताने जा रहा हूँ कि शीत ऋतु में जो होता है ना, सूर्य हमसे दूर हो जाता है और गर्मी ऋतु में सूर्य हमसे सामने आ जाता है, जिसके कारण हमें गर्मी देने लगती है। और तो और देखिए, भारत में कुछ स्थान ऐसे हैं जहाँ पे बहुत अधिक वर्षा होती है और कुछ स्थान ऐसे हैं जहाँ पे बिल्कुल वर्षा नहीं होता है। जैसे कि भारत का मासिन राम, ठीक ना, यहाँ पे क्या होता है कि पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा वर्षा यहीं पे होती है। और भारत का राजस्थान का एक इलाका है जैसलमेर, ठीक ना, और बीकानेर, यहाँ पे तो किसी किसी वर्ष वर्षा ही नहीं होता है, एक बूंद की वर्षा नहीं होती किसी किसी वर्ष। तो आप इन स्थानों को भी देख सकते हैं। जबकि भारत का सबसे ठंडा और गर्म स्थान का बात करें तो भारत का सबसे गर्मी वाला स्थान है बीकानेर और जैसलमेर, ठीक, यही दो स्थान जो कि राजस्थान में आते हैं। और सबसे ठंडा स्थान आता है हमारा कारगिल, जो कि हमारा जम्मू कश्मीर में आता है। तो आज की इस पूरे का पूरा नॉलेज लेनी कि कौन से फसल हैं और कौन से मौसम हैं। तो I hope कि आपको यह वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कुछ भाषा, जैसे हिंदी में वर्षा बोलते हैं और उर्दू में हम लोग बारिश बोलते हैं, बंगाली में बारसा और मराठी में पाउस बोलते हैं। आप अपनी क्षेत्रीय भाषा में वर्षा को क्या बोलते हैं ये हमें कमेंट बताइएगा। और एक मैं यहाँ पे क्वेश्चन दे रहा हूँ कि केले का उत्पादन विश्व में सबसे ज़्यादा किस देश में होता है, यह आपको बताना है। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।